Hello students, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम 25 दिसंबर का करंट अफेयर्स देखेंगे, जानेंगे कौन कौन सी वो लेटेस्ट अपडेट है जो कि हमारी परीक्षा के पर्पज से इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आज के करंट अपडेट। तो सबसे पहले विश्व बैंक ने भारत में राजमार्गों को विकसित करने के लिए 500 मिलियन डॉलर 500 मिलियन डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं। तो हाल ही में भारत सरकार और विश्व बैंक ने भारत के चार राज्यों, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश, इन चार राज्यों में सुरक्षित एवं ग्रीन राष्ट्रीय राजमार्ग कॉरिडोर के निर्माण के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं। यह परियोजना सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय की सुरक्षा, हरित प्रौद्योगिकियों को मुख्य धारा में लाने की क्षमता भी बढ़ाएगी। साथ ही साथ विश्व बैंक की सहयोगी संस्था International Bank for Reconstruction and Development द्वारा 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर का लोन साढ़े अट्ठारह साल की परिपक्वता अवधि के लिए दिया जाएगा, जिसमें पाँच साल का ग्रेस पीरियड भी शामिल किया गया है। तो International Bank for Reconstruction and Development द्वारा 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर का लोन दिया जा रहा है। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी, संयुक्त राज्य अमेरिका में है। इसके अध्यक्ष डेविड मलपास हैं। <clears throat> इसकी स्थापना 1944 में की गई है। और अगर बात करें केंद्रीय सड़क एवं परिवहन राज्य मंत्री तो नितिन जयराम गडकरी या नितिन गडकरी इसके परिवहन एवं राज राजमार्ग मंत्री हैं भारत के। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला पॉइंट। कैबिनेट ने चार सरकारी फिल्म मीडिया इकाइयों को के विलय को दी मंजूरी। तो हाल ही में चार मीडिया इकाइयों को विलय करने की मंजूरी कैबिनेट द्वारा दी गई है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सरकार द्वारा संचालित चार फिल्म और मीडिया इकाइयों, फिल्म डिवीजन, फिल्म समारोह निदेशालय, भारतीय राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार और बाल फिल्म सोसाइटी का विलय राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम, राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम में किया जा रहा है। नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन में विलय किया जा रहा है। चार फिल्म और मीडिया इकाई कौन कौन सी? फिल्म डिवीज़न, फिल्म समारोह निदेशालय, भारतीय राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार और बाल फिल्म सोसाइटी। क्लियर? अब देखते हैं कि इनके बारे में। तो फिल्म डिवीज़न के बारे में बताते हैं। इन चार इकाइयों में सबसे पुरानी फिल्म डिवीज़न की संस्थापना 1948 में मुख्य रूप से सरकारी कार्यक्रमों और भारतीय इतिहास के चलचित्र संबंधी रिकॉर्ड के प्रचार के लिए वृत्तचित्र और न्यूज़ मैगजीन बनाने में के लिए की गई थी। क्लियर? तो सबसे पुराना क्या है? फिल्म डिवीज़न सबसे पुराना, उसकी स्थापना 1948 में की गई थी। इसके बाद आता है भारतीय राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी और मीडिया इकाई के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। इसका उद्देश्य भारतीय सिनेमा से जुड़ी धरोहर को प्राप्त करना और उसे संरक्षित करना, भारतीय सिनेमा से जुड़ी जो भी धरोहर उसको प्राप्त करना और उसे संरक्षित करना भारतीय राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार का कार्य था। इसके बाद में तीसरा है भारत फिल्म समारोह निदेशालय। तो फिल्म समारोह निदेशालय जो है उन्नीस सौ तिहत्तर में बनाई गई है और इसकी स्थापना भारतीय फिल्मों और सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देने के लिए की गई थी। अंतिम है बाल फिल्म सोसाइटी। तो यह स्वायत्तशासी संगठन भारतीय बाल फिल्म सोसाइटी की स्थापना सोसाइटी कानून के अंतर्गत 1955 में की गई थी। इसका विशेष उद्देश्य फिल्मों के माध्यम से बच्चों और युवाओं को मूल आधारित मनोरंजन प्रदान करना है बाल फिल्म सोसाइटी का कार्य। क्लियर? तो इन सभी को <clears throat> एक कर किया जा रहा है। अब अगला है, कैबिनेट ने डीटीएच सेवाओं में 100 परसेंट एफ को मंजूरी दी है। तो हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डायरेक्ट टू होम प्रसारण सेवाओं के लिए संशोधित दिशा निर्देशों को मंजूरी दे दी है। इसके बाद डीटीएच में सौ फीसदी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई के साथ लाइसेंस की अवधि को बढ़ाकर 20 साल कर दिया गया है। क्लियर? तो डीटीएच सेवाओं में अब 100 परसेंट एफ को मंजूरी दी गई है। अभी आईएनबी दिशा निर्देशों के कारण इस क्षेत्र को सौ प्रतिशत एफ का लाभ नहीं मिल पा रहा था। दिशा निर्देशों को संशोधित करने के दिशा निर्देश में वाणिज्य मंत्रालय के समान दिशा निर्देश होंगे, जिसके तहत सौ प्रतिशत एफ आएंगे। तो अब कैबिनेट ने डीटीएच सेवाओं में हंड्रेड परसेंट एफ को मंजूरी दे दी है। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला पॉइंट। पे यू ने टोकन पेमेंट शुरू करने के लिए गूगल पे के साथ की साझेदारी। तो हाल ही में पे यू ने टोकन पेमेंट शुरू करने के लिए गूगल पे के साथ में साझेदारी की है। पे यू ने गूगल पे के साथ मिलकर भारतीय व्यापारियों के लिए एक टोकन भुगतान सेवा की शुरुआत की है। तो पेयू ने गूगल पे के साथ मिलकर भारतीय व्यापारियों के लिए टोकन भुगतान सेवा की शुरुआत की है। डिजिटल टोकन के साथ जुड़ी फ़ोन और कार्ड की जानकारी से गूगल पे ने उपयोगकर्ता बार बार सीमलेस और सुरक्षित रूप से भुगतान कर सकेंगे। तो इसमें सीमलेस और सुरक्षित रूप से भुगतान किया जा सकता है। वन क्लिक भुगतान के विकल्प के माध्यम में से पेमेंट डिटेल को फिर से डालने की आवश्यकता नहीं है और O T P automated read करके भुगतान तुरंत प्रोसेस हो जाएगा। अब बात करें परीक्षा के पर्पज़ से तो इसके पूछ सकता है कि गूगल के सीईओ कौन है, तो सुंदर पिचाई। गूगल का मुख्यालय कहाँ पर है? कैलिफोर्निया संयुक्त राज्य अमेरिका में है। इसकी स्थापना की गई, सॉरी, पेयू की स्थापना कब की गई? 2006 में की गई है और इसके सीईओ कौन है? लॉरेंट ले मुएल हैं। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला पॉइंट। कर्नाटक ने किसानों के लिए किया फ्रूट्स पोर्टल का अनावरण। फ्रूट्स पोर्टल का farmer registration and unified beneficiary information system. Clear? तो कर्नाटक सरकार ने एक ही मंच पर कृषि संबंधी जानकारी और कृषि ऋण विवरणों को इकट्ठा करने के लिए ई गवर्नेंस पोर्टल, किसान पंजीकरण एवं एकीकृत लाभार्थी सूचना प्रणाली, farmer registration and unified beneficiary information system, fruits का फुल फॉर्म है, का अनावरण किया है। इसमें सभी किसानों को पंजीकृत किया जाएगा और पोर्टल पर एक पहचान संख्या दर्ज की जाएगी। तो कर्नाटक सरकार ने किसानों के लिए कौन सी पोर्टल का अनावरण किया है? फ्रूट्स पोर्टल का। अब देखते हैं फ्रूट्स के बारे में। <coughs> तो फ्रूट्स पोर्टल को भूमि विवरण प्राप्त और वैलिडेट करने के लिए कर्नाटक राज्य सरकार के भूमि पैकेज में एकीकृत एकीकृत किया गया है। इस पोर्टल की एक अन्य महत्वपूर्ण सुविधा ऑनलाइन सृजन है, जिसके द्वारा किसानों को उप पंजीयक कार्यालय में आने की आवश्यकता नहीं होगी। केनरा बैंक ने पायलट आधार पर फ्रूट्स चलाने की सहमति दी है। तो किस बैंक की सहायता से फ्रूट्स पोर्टल चलाया जाएगा? केनरा बैंक की सहायता से चलाया जाएगा। ठीक है, एक ऑनलाइन सुविधा है किसानों के लिए। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने ओह मिजोरम पुस्तक का किया विमोचन।
तो उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मिजोरम के governor Shri P S Sreedharan Pillai, P P S Sreedharan Pillai द्वारा लिखित ओ मिजोरम बुक का विमोचन किया है। श्री पिल्लई वकील, लेखक, समाजसेवी और एक विचारक हैं। इन्होंने मलयालम और अंग्रेजी में 125 किताबें लिखी हैं। ओ मिजोरम अंग्रेजी में इनका पहला कविता संग्रह है। तो मिजोरम के गवर्नर पी एस श्रीधरन पिल्लई द्वारा लिखित ओ मिजोरम का अनावरण या फिर बोले तो विमोचन किसने किया है हाल ही में? उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने किया है। क्लियर। चलिए बढ़ते अगले पॉइंट की ओर देखते हैं। देवेंद्र फडणवीस ने किया माधव भंडारी द्वारा लिखित अयोध्या पुस्तक का विमोचन। तो महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और विधानसभा के मौजूदा विपक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने माधव भंडारी द्वारा माधव भंडारी द्वारा लिखित पुस्तक अयोध्या का विमोचन किया है। यह पुस्तक अयोध्या में राम मंदिर के लिए किए गए विरोध प्रदर्शनों को सारांशित करते हुए एक संदर्भ दस्तावेज के रूप में काम करेगी। तो माधव भंडारी द्वारा लिखित पुस्तक अयोध्या का विमोचन हाल ही में देवेंद्र फडणवीस, जो कि वहाँ के विपक्षी नेता हैं विधानसभा के, उन्होंने इसका विमोचन किया है। क्लियर। चलिए देखते हैं अगला पॉइंट। श्रीनगर के अमर सिंह कॉलेज को यूनेस्को पुरस्कार से किया गया अलंकृत। तो हाल ही में श्रीनगर के अमर सिंह कॉलेज को सांस्कृतिक विरासत संरक्षण के लिए साल 2020 के यूनेस्को एशिया पैसिफिक अवार्ड्स में awards of merit, award of merit से नवाजा गया है। किसे? अमर सिंह कॉलेज को श्रीनगर के। अमर सिंह कॉलेज को बहाल करने से कश्मीर के सबसे प्रमुख संस्थागत भवनों में से एक को अपना गौरव वापस मिला है। तो कॉलेज की इमारत अस्सी साल पुरानी है और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में INTACH Indian National Trust for Art and Culture Heritage ने अमर सिंह कॉलेज के में संरक्षण कार्य किया था। तो हाल ही में श्रीनगर के अमर सिंह कॉलेज को यूनेस्को पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यूनेस्को में कौन सा पुरस्कार? अवार्ड ऑफ मेरिट से नवाजा गया है। क्लियर। क्वेश्चन बनता है अवार्ड ऑफ मेरिट से किस कॉलेज को नवाजा गया है? तो श्रीनगर के अमर सिंह कॉलेज को। क्लियर। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर, पॉइंट की ओर देखते हैं। एनटीपीसी ने जीता प्रतिष्ठित C I I I C I T C sustainability award 2020। तो देश के सबसे बड़े बिजली उत्पादक संगठन national thermal power corporation NTPC को कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी डोमेन में प्रतिष्ठित C I I I T C sustainability award 2020 में उत्कृष्टता से सम्मानित किया गया है। एनटीपीसी को कॉरपोरेट एक्सेलेंस श्रेणी में सम्मानित किया गया है। क्लियर। तो हाल हाल ही में एनटीपीसी को कौन सा award? C I I I T C sustainability award 2020 में उत्कृष्टता से सम्मानित किया गया है। अगर बात करें एनटीपीसी के एमडी सीईओ की तो गुरदीप सिंह हैं। इसकी स्थापना 1975 में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली भारत में है। एनटीपीसी एक महारत्न कंपनी है, ध्यान रखिएगा, महारत्न कंपनी है। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की ओर। Kamala Devi Chattopadhyay N I F book prize का हुआ ऐलान। तो हाल ही में Kamala Devi Chattopadhyay New India Foundation book prize 2020 के समकालीन आधुनिक भारत पर लिखी सर्वश्रेष्ठ गैर काल्पनिक बुक के विजेताओं की घोषणा कर दी गई है। यह किसको मिला है यह पुरस्कार? अमित आहूजा को, उनके mobilising the marginalised ethnic parties without ethnic movement और पूर्व केंद्रीय मंत्री जयराम रमेश को दो लोगों को मिला है, अमित आहूजा को और जयराम रमेश को। जयराम रमेश को उनके Checkered Brilliance the Many Lives of V K Krishna Menon, जो कि एक राजनीतिक और राजनयिक वी के कृष्ण मेनन की जीवनी पर आधारित है। तो ठीक, दो लोग मिला है, अमित आहूजा और जयराम रमेश को संयुक्त रूप से दिया गया है। इस पुरस्कार के तहत प्रशस्ति पत्र और पंद्रह लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है Kamala Devi Chattopadhyay N I F book prize award में। क्लियर? चलिए बढ़ते अगले पॉइंट की ओर देखते हैं। प्रख्यात मलयालम कवि सुगत कुमारी का हाल ही में निधन हो गया है। तो प्रसिद्ध कवि और कार्यकर्ता सुगत कुमारी का कोरोना वायरस संक्रमित होने के बाद निधन हो गया है। वह 1970 के दशक में आकार लेते save silent valley save silent valley movement की सबसे सक्रिय प्रचारकों में से एक थी। उन्होंने कविता मरातिनु मरातिनु स्तुति लिखी है और साथ ही साथ साइलेंट वैली को बचाने के लिए हर दूसरे विरोध में सुनाया गया था इसको, किसको? मरातिनु स्तुति को सुनाया गया था। और सुगत कुमारी को साल 2006 में भारत के चौथे बड़े नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। ठीक, तो सेव साइलेंट वैली मूवमेंट में सक्रिय प्रचारक रही प्रख्यात मलयालम कवि सुगत कुमारी का हाल ही में निधन हो गया है। क्लियर? तो ये थी हमारी 25 दिसंबर की करंट अफेयर्स। 26 दिसंबर करंट अफेयर्स के साथ कल फिर आएंगे अपने चैनल के साथ में। तब तक चैनल साथ बने रहिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। ओके, चलिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। Thank you.